हेलो दोस्तों, welcome to Read to Succeed. आज हम बात करने वाले हैं अपनी हिस्ट्री की छठी क्लास के बारे में। आज हम जो है आधुनिक भारत में शिक्षा का विकास के बारे में पढ़ेंगे। इसमें जो है घटना चक्र में जितने भी इससे रिलेटेड प्रश्न हैं वो सारे एक ही क्लास में हम ख़त्म कर लेंगे। अगर आपने हमारी पिछली वीडियोस नहीं देखी हैं तो हम चैनल के playlist में जाके जो है वीडियो देख सकते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आपका जो पहला क्वेश्चन है वह है, भारत में अंग्रेज़ों ने प्रथम मदरसा कहाँ स्थापित किया था? तो यह कलकत्ता में। अंग्रेज़ों ने जो है प्रथम मदरसा जो है कलकत्ता में स्थापित किया था और यह सत्रह सौ इक्यासी में वारेन हेस्टिंग्स ने कलकत्ता में स्थापित किया था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो अगला जो क्वेश्चन है वह है एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के संस्थापक थे। तो इसके जो संस्थापक थे sir William Jones Asiatic Society of Bengal के संस्थापक थे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। सबसे पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के बारे में बात कर लेते हैं। सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में हेस्टिंग्स के सहयोगी सर विलियम जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना की ताकि एशिया के सामाजिक तथा प्राकृतिक इतिहास, पुरातत्व संबंधी कला, विज्ञान तथा साहित्य का अध्ययन किया जा सके। सत्रह सौ इक्यानवे में बनारस के ब्रिटिश रेजिडेंट जोनाथन डंकन के प्रयत्नों के फलस्वरूप बनारस में एक प्रथम संस्कृत कॉलेज खोला गया। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो अगला जो क्वेश्चन है वह है, वाराणसी में प्रथम संस्कृत महाविद्यालय की स्थापना किसने की थी? तो आपके ऑप्शन है जोनाथन डंकन, वारेन हेस्टिंग और या लॉर्ड मैकाले या बंकिम चंद्र चटर्जी। तो आपका जो सही उत्तर है वह है जोनाथन डंकन। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो आपका जो अगला क्वेश्चन है वह है, निम्नलिखित में से किसे पेरिस की रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की सदस्यता प्रदान की गई थी? तो जो है माइकल मधुसूदन दत्त, इन्हें जो है रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की सदस्यता प्रदान करी गई थी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। पेरिस की रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की सदस्यता माइकल मधुसूदन दत्त को प्रदान की गई थी और द एशियन सोसाइटी की स्थापना 1822 ईस्वी में वर्ष उन्नीस सौ उनतीस के शाही शासन द्वारा इसकी स्थापना की पुष्टि कर दी गई थी। अगला जो क्वेश्चन है वह है, निम्नलिखित अंग्रेजों में से कौन था जिसने सर्वप्रथम भगवत गीता का अंग्रेजी में अनुवाद किया था? तो यह चार्ल्स विल्किंस था जिसने भगवत गीता का जो है अंग्रेजी में अनुवाद करा था। वारेन हेस्टिंग के काल में चार्ल्स विल्किंस ने भगवत गीता का प्रथम आंग्ल अनुवाद किया जिसे प्रस्तावना स्वयं वारेन हेस्टिंग ने लिखी। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। आपका अगला जो क्वेश्चन है वह है, स्वतंत्रता पूर्व अवधि में ब्रिटिश सरकार द्वारा भारत में आधुनिक शिक्षा के प्रसार का मुख्य उद्देश्य था। तो आपका आपके जो ऑप्शन दे रखे हैं यह हैं, छोटे प्रशासनिक पदों पर नियुक्ति पद हेतु पद हेतु शिक्षित भारतीयों की आवश्यकता, भारतीय संस्कृति का प्रोत्साहित करना, भारतीय लोगों को आधुनिक बनाना जिससे वह राजनीतिक जिम्मेदारी में भाग ले सकें, या उपयुक्त में से कोई नहीं। तो आपका जो ऑप्शन सही है वह है छोटे प्रशासनिक पदों पर नियुक्ति है शिक्षित भारतीयों की आवश्यकता। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
तो आपका जो अगला क्वेश्चन है वह है, सॉरी, आपका जो अगला क्वेश्चन है वह है, ब्रिटिश सरकार के किस अधिनियम ने सबसे पहली बार भारत में शिक्षा के लिए एक लाख रुपए दिए थे? तो यह था चार्टर अधिनियम 1813 में है जो शिक्षा के लिए एक लाख रुपए दिए गए थे। 1813 के चार्टर अधिनियम के तहत कंपनी ने पहली बार शिक्षा के प्रति सरकारी उत्तरदायित्व उठाया। प्रतिवर्ष शिक्षा के लिए एक लाख रुपए खर्च करने की व्यवस्था इस अधिनियम ने की थी। अगला जो क्वेश्चन है आपका वह है वुड डिस्पैच के बारे में। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? तो सहायता अनुदान व्यवस्था शुरू की गई, यह सत्य सही है बिल्कुल। और दूसरा जो है विश्वविद्यालय की स्थापना की सिफारिश की गई, यह भी सही है बिल्कुल। शिक्षा के सभी स्तरों पर शिक्षण माध्यम के रूप में अंग्रेजी की सिफारिश की गई, यह जो कथन है आपका बिल्कुल गलत है। तो ऑप्शन जो है ए आपका सही है, एक और दो। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला जो क्वेश्चन है वह है नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन की स्थापना कब हुई? तो नेशनल काउंसिल ऑफ एजुकेशन की स्थापना 15 अगस्त 1906 को हुई। राष्ट्रीय शिक्षा के क्षेत्र में सर्वप्रथम 1905 में रंगपुर नेशनल स्कूल की स्थापना हुई। 16 नवंबर 1905 में कलकत्ता में एक सम्मेलन का आयोजन किया गया, जिस इस सम्मेलन में राष्ट्रीय साहित्यिक, वैज्ञानिक और तकनीकी शिक्षा देने के लिए राष्ट्रीय शिक्षा परिषद स्थापित करने का फैसला हुआ। 15 अगस्त 1906 को गुरुदास बनर्जी द्वारा राष्ट्रीय शिक्षा परिषद की स्थापना की गई। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो आपका जो अगला क्वेश्चन है वह है सैंडलर आयोग संबंधित था। तो सैंडलर सैंडलर आयोग जो था वह शिक्षा से संबंधित था। सैंडलर आयोग शिक्षा से संबंधित था। वर्ष उन्नीस सौ सत्रह में सरकार ने कलकत्ता विश्वविद्यालय की संभा संभावनाओं के अध्ययन तथा रिपोर्ट के लिए एक आयोग नियुक्त किया। डॉक्टर एम ई सैडलर जो लीडर्स लीड्स विश्वविद्यालय के उपकुलपति थे, इसके अध्यक्ष नियुक्त किए गए। इस आयोग का यह विचार था कि यदि विश्वविद्यालय शिक्षा का सुधार करना हो तो माध्यमिक शिक्षा का सुधार आवश्यक है। इसने वर्ष 1904 में विश्वविद्यालय अधिनियम की कड़ी निंदा की और यह बताया कि इससे कॉलेज तथा विश्वविद्यालय शिक्षा का ठीक ठाक समन्वय नहीं हो सकता है। तो शिक्षा में सुधार हेतु ब्रिटिश सरकार ने सैंडलर विश्वविद्यालय आयोग कब नियुक्त किया? तो यह 1917 में जो है आयोग नियुक्त किया गया था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो अब आपका जो अगला क्वेश्चन है वह है लॉर्ड मैकाले संबंधित है। तो लॉर्ड मैकाले जो है अंग्रेजी शिक्षा से संबंधित है। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है भारत के औपनिवेशिक काम में अधोमुखी निस्यंदन सिद्धांत किस क्षेत्र से संबंधित था? तो यह जो शिक्षा शिक्षा क्षेत्र से संबंधित था। भारत के औपनिवेशिक काल में अधोमुखी निस्यंदन सिद्धांत की शिक्षा के क्षेत्र से जो है इस सिद्धांत का अर्थ था कि शिक्षा समाज के उच्च वर्ग को ही दी जाए, इस वर्ग से छन छन कर ही शिक्षा का असर सामान्य तक पहुँचे। मैकाले का कहना था कि सीमित साधनों से समस्त जनता को शिक्षित करना असंभव है।
अगला जो क्वेश्चन है वह है भारत की शैक्षणिक नीति में फिल्टरेशन थ्योरी के प्रतिपादन प्रतिपादक थे, तो यह थे मैकाले। अगला क्वेश्चन, भारत में आधुनिक शिक्षा प्रणाली की नींव किससे पड़ी? तो यह है 1835 के मैकाले के स्मरण पत्र से जो है भारत में शिक्षा की आधुनिक प्रणाली की नींव पड़ी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, इससे पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट देख लेते हैं। तो भारत में आधुनिक शिक्षा प्रणाली की नींव 1835 के मैकाले के स्मरण पत्र से पड़ी। मैकाले ने भारतीय रीति रिवाजों के लिए अपना तिरस्कार इन शब्दों में व्यक्त किया, यूरोप के एक अच्छे पुस्तकालय की एक अलमारी का एक कक्ष भारत और अरब के समस्त साहित्य से अधिक मूल्यवान है। लॉर्ड विलियम बेंटिक के काल में 7 मार्च 1835 के प्रस्ताव द्वारा मैकाले का दृष्टिकोण अपना लिया गया। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो आपका अगला जो क्वेश्चन है वह निम्नलिखित में से किससे किनसे भारत में अंग्रेजी शिक्षा की नींव पड़ी? तो 1813 का चार्टर एक्ट और general committee of public instructions 1823 या प्राच्यविद अल एवं आंग्लविद विवाद। तो इसका जो सही उत्तर है वह है 1 2 3, यानी जो तीनों थे। पहला पॉइंट ये था 1813 का चार्टर एक्ट, तो इसमें जो है तीनों सही हैं भारत में अंग्रेजी शिक्षा की जिन जिनके कारण नींव पड़ी। चलिए आगे अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। उससे पहले इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देख लेते हैं। तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने ओरिएंटल शिक्षा की प्रचालित प्रणाली को हतोत्साहित की तथा पश्चिमी और शिक्षा और अंग्रेजी भाषा को बढ़ावा दिया। 1813 के चार्टर अधिनियम में भारत में शिक्षा के प्रसार के लिए प्रतिवर्ष एक लाख रुपए खर्च करने के प्रावधान को अपनाया गया। 1823 में general committee of public instruction का गठन किया गया, जिसकी जिम्मेदारी अधिक अधिक शिक्षा के लिए एक लाख रुपए देने की थी। समिति में दस यूरोपीय सदस्य शामिल थे। इसके बाद governor general Lord William Cavendish Bentinck के शासनकाल में सात मार्च अठारह सौ पैंतीस पैंतीस को लॉर्ड मैकाले के प्रस्ताव को स्वीकृत कर भारत में अंग्रेजी को उच्च शिक्षा का माध्यम बन, बना लिया गया, मान लिया गया। भारत में शिक्षा के समर्थकों के नेता ट्रेवलियन थे, जबकि एच टी प्रिसेम प्राच्य जो थे वो शिक्षा के समर्थकों के नेतृत्व करता थे। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो आपका जो अगला क्वेश्चन है वह है किसके शासनकाल में भारत में अंग्रेजी शिक्षा का आरंभ की गई? तो जो है लॉर्ड विलियम कैवेंडिश बेंटिक के शासनकाल में अंग्रेजी शिक्षा आरंभ की गई। Governor general Lord William Cavendish Bentinck के शासनकाल में सात मार्च 1835 को लॉर्ड मैकाले के प्रस्ताव को स्वीकृत कर भारत में अंग्रेजी शिक्षा को उच्च शिक्षा को मान लिया गया। भारत में आंग्ल शिक्षा के समर्थक नेतृत्व मनरो एवं एल्फिंस्टन ने किया था, जबकि एच टी प्रिसेम्प प्राच्य शिक्षा के समर्थकों के नेतृत्व करता थे। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
तो आपका जो अगला क्वेश्चन है, भारत में प्रथम तीन विश्वविद्यालय कलकत्ता, मद्रास, बम्बई की स्थापना किस वर्ष में हुई? तो यह अठारह सौ सत्तावन में, अठारह सौ सत्तावन में हुई। भारतीय शिक्षा मैग्ना कार्टा को कहा, मैग्ना कार्टा कहा जाने वाले अठारह सौ चौवन के चार्ल्स वुड के डिस्पैच को आधार बनाकर लंदन विश्वविद्यालय की तर्ज पर ब्रिटिश भारत में तीन विश्वविद्यालय कलकत्ता, मद्रास एवं बम्बई स्थापना करी गई अठारह सौ सत्तावन में। अगला क्वेश्चन, अगला जो क्वेश्चन है वह है किसके सतत प्रयत्नों से बम्बई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना हुई? तो पहला प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना जो हुई वह डी के कर्वे, डी के कर्वे के प्रयत्नों से जो है महिला विद्यालय की स्थापना हुई। डी के कर्वे ने वर्ष 1916 में बम्बई में प्रथम महिला विश्वविद्यालय की स्थापना हुई। यह महाराष्ट्र के समाज सुधारक एवं सामाजिक कार्यकर्ता थे। इन्होंने विधवाओं के उत्थान के लिए विधवा विवाह प्रतिबंध निवारक मंडली की भी स्थापना की थी। अठारह सौ छियानवे में उन्होंने पूना में विधवा गृह की स्थापना की थी। उन्होंने स्वयं एक ब्राह्मणी विधवा से विवाह किया था। वर्ष उन्नीस सौ अट्ठावन में इन्हें भारत रत्न दिया गया था। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो आपका जो अगला क्वेश्चन है वह है दक्कन एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना से कौन संबंधित था? तो यह बीजी तिलक जो थे वो एजुकेशनल सोसाइटी से संबंधित थे। डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना अठारह सौ अस्सी में मूलतः न्यू इंग्लिश स्कूल के नाम प्रारंभ स्थान सात पुणे में की गई थी तथा अठारह सौ चौवन में दक्कन डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी औपचारिक रूप से गठित की गई थी। इस संस्था के संस्थापकों में वी के चिपलूनकर, वी जी तिलक एवं एम वी नामजोशी, गोपाल गणेश आगरकर प्रमुख थे। जस्टिस रानाडे ने इस सोसाइटी के संस्थापक नहीं बल्कि इसके पाँच संरक्षकों में से एक थे। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन जो है, निम्नलिखित में से कॉलेजों में से सर्वप्रथम किसकी स्थापना हुई थी? तो सर्वप्रथम जो थे हिंदू कॉलेज कलकत्ता की स्थापना हुई थी। अगला question, David Hare and Alexander Duff के साथ मिलकर निम्नलिखित में से किसने कलकत्ता हिंदू में कलकत्ता हिंदू कॉलेज की स्थापना करी थी? तो यह था राजा राम मोहन राय। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित भारत में औपनिवेशिक शासन के दौरान शैक्षणिक संस्थाओं के संदर्भ में निम्नलिखित विचार कीजिए। जिसमें जो है आपका बनारस का संस्कृत कॉलेज और कल जो है विलियम जोन्स, यह गलत है। कलकत्ता मदरसा वारेन हेस्टिंग्स सही है। फोर्ट विलियम कॉलेज गलत है। तो आपका जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन बी, केवल दो, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
अगला जो क्वेश्चन है आपका वह है, निम्नलिखित में से किसने भारतीय विश्वविद्यालयों में धार्मिक शिक्षा के लिए प्रबल रूप से वकालत की थी? तो आपका जो सही उत्तर है वह है मदन मोहन मालवीय। भारतीय विश्वविद्यालय में धार्मिक शिक्षा के लिए मदन मोहन मालवीय ने प्रबल रूप से वकालत की थी। मदन मोहन मालवीय अग्रणी राष्ट्रवादी तथा देशभक्त थे। वे आरंभ में एक स्कूल अध्यापक तथा बाद में व्यवसाय से वकील रहे। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो आपका जो अगला क्वेश्चन है वह है, बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का शिलान्यास किसने किया था? तो इसका जो शिलान्यास था वह है लॉर्ड हार्डिंग ने करा था। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो आपका जो अगला क्वेश्चन है वह है, निम्नलिखित में से किसे सर्वप्रथम केंद्रीय विश्वविद्यालय घोषित किया गया था? तो सबसे पहले जो है केंद्रीय विश्वविद्यालय जो घोषित करा गया था वह था बनारस हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी। दिए गए केंद्रीय विश्वविद्यालयों में से बनारस हिंदू विश्वविद्यालय वाराणसी को सबसे पहले केंद्रीय विश्वविद्यालय का दर्जा प्रदान किया गया था। इसकी स्थापना का श्रेय 1916 में मदन मोहन मालवीय जी को जाता है। Thanks for watching. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। अगर आपने हमारी पिछली क्लासेस नहीं देखी हैं तो प्लीज़ चैनल चैनल के playlist में जाके जो है चेक कर सकते हैं, वहाँ हमारी जो है क्लासेस पिछली पड़ी हुई हैं और आपको जो है एग्ज़ाम्स, गवर्नमेंट एग्ज़ाम्स की जो है नोटिफिकेशन आती हैं उनके बारे में पूरी जानकारी दी जाती है।